Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं बैडमिंटन खेल से उसकी रूल्स एंड अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय संगठन एंड उसकी शब्दावलियों से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो दोस्तों, एक भी क्वेश्चन आप मिस मत कीजिएगा। एंड यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। एंड दोस्तों, यदि आप प्रीवियस ईयर MCQ क्वेश्चन को हल करना चाहते हैं तो 100 से ज़्यादा वीडियोज उस पर बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज ही प्रैक्टिस कराए गए हैं। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि बैटलडोर किस खेल का प्राचीन नाम है? तो बैटलडोर किस खेल का प्राचीन नाम है दोस्तों? बैडमिंटन का। ठीक है, यह इस नाम से सबसे पहले चीन में खेला जाता था। बाद में आधुनिक Hockey की शुरुआत, आधुनिक बैडमिंटन की शुरुआत भी हुआ आपका इंग्लैंड में, यानी इंग्लैंड को जन्मदाता माना जाता है आधुनिक बैडमिंटन का। ये अब ध्यान में रखिएगा। और प्राचीन नाम इसका था बैटलडोर। नेक्स्ट है, भारत में बैडमिंटन खेल सबसे पहले कहाँ खेला गया? तो दोस्तों, भारत में बैडमिंटन सबसे पहले पूना महाराष्ट्र में खेला गया। कहाँ खेला गया? पूना महाराष्ट्र में खेला गया सबसे पहले, और 1850 में। और इसको फौजी अधिकारी पहले खेलते थे, इसलिए इसको उच्च अधिकारी राजघरानों में काफी लोकप्रिय हो गया था, वहीं से उसका नाम पड़ा बैडमिंटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सर्वप्रथम बैडमिंटन खेल के नियम किस सन में बनाए गए? तो बैडमिंटन खेल के नियम 1887 में सबसे पहले बनाया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, बैडमिंटन इंग्लैंड एसोसिएशन का गठन कब किया गया? तो बैडमिंटन इंग्लैंड एसोसिएशन का गठन 1893 में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बैडमिंटन खेल को अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी नियंत्रित करती है, यानी बैडमिंटन खेल को, खेल को नियंत्रित करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी है? तो कौन सी है? IBF, यानी international badminton federation. International badminton federation, जिसकी स्थापना 1934 में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक बैडमिंटन खेल को किस देश ने विकसित किया? तो किसने किया आधुनिक बैडमिंटन खेल को? इंग्लैंड ने। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए बैडमिंटन खेल में अंतर्राष्ट्रीय कप की कौन सी प्रतियोगिता होती है? तो पुरुषों के लिए होती है Thmous cup.
नेक्स्ट है, बैडमिंटन खेल में पुरुषों के लिए सबसे पहली अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता कब हुई थी? तो 1948 में हुआ था, वो भी Thmous cup. नेक्स्ट है दोस्तों, बैडमिंटन खेल में महिलाओं के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता होती है? तो कौन सी होती है महिलाओं के लिए? उबेर कप, ठीक है, उबेर कप। एंड दोस्तों उबेर कप जो है उन्नीस सौ सत्तावन से खेला जाता है और जो पुरुष का Thmous cup है 1948 में खेला जाता है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये बार बार पूछा जाता है दोस्तों, या उबेर कप या Thmous cup, दो में से एक हमेशा पूछा जाता है। तो पुरुषों के लिए बैडमिंटन की अंतर्राष्ट्रीय कप कौन सी है? उबेर कप, यानी कि विश्व चैंपियनशिप। पुरुषों के लिए Thmous cup 1948 में शुरू हुआ और महिलाओं के लिए विश्व चैंपियनशिप जो है उबेर कप उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुआ। ये तो Thmous cup, उबेर कप, इन दोनों को भूलिएगा मत। कई बार ऐसा ही क्वेश्चन पूछता है कि Thmous cup किससे संबंधित है, बैडमिंटन महिला से कि बैडमिंटन पुरुष से, इस प्रकार। तो आप ध्यान में रखिएगा, Thmous cup पुरुषों के लिए 1948 में शुरू और उबेर कप महिला के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू। इसके लिए मैंने एक ट्रिक आपको दिया है कि पुरुष बैडमिंटन खेलते खेलते थक गए और महिलाएं उब गई, तो आप इससे याद कर सकते हैं। तो पुरुष बैडमिंटन खेलते खेलते थक गए, यानी कि पुरुष का Thmous cup, और महिलाएं उब गई, यानी कि महिलाओं का उबेर कप। ठीक है, ज्यादातर महिलाएं खेलती हैं इसलिए महिलाएं उब गई। उबेर कप, Thmous cup 1948 और उबेर कप उन्नीस सौ सत्तावन, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, बैडमिंटन खेल में महिलाओं एवं पुरुषों के लिए जो प्रतियोगिता आयोजित अंतर्राष्ट्रीय किया कराई जाती है वो कितने दिन बाद होती है? तो हर प्रत्येक चौथे वर्ष में होती है। तो कौन होता है? Thmous cup और उबेर कप। Thmous cup पुरुषों के लिए, उबेर कप महिलाओं के लिए। नेक्स्ट है, बैडमिंटन खेल में सबसे पुरानी व प्रचलित प्रतियोगिता कौन सी है? तो कौन सी है दोस्तों? ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप। कौन सी है? All England championship. Next question है कि बैडमिंटन रैकेट में किस प्रकार की ग्रिप अच्छी मानी जाती है? तो सही जवाब है चमड़ा का। नेक्स्ट है, बैडमिंटन रैकेट में किस प्रकार की स्ट्रिंग लंबे समय तक चलती है? तो किस प्रकार की स्ट्रिंग लंबे समय तक चलती है? तो नायलॉन की।
नेक्स्ट दोस्तों, कोर्ट के मध्य में बैडमिंटन नेट की ऊंचाई कितनी होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। तो जो बैडमिंटन का नेट होता है दोस्तों 20 फीट लंबा होता है, 2 फीट चौड़ा या ढाई फीट चौड़ा होता है, यानी कि छिहत्तर सेंटीमीटर। और यहाँ पे क्या पूछा है कि कोर्ट के मध्य में बैडमिंटन नेट की ऊंचाई कितनी होती है, तो मध्य में पूछा है दोस्तों, यहाँ पे मध्य में पांच फुट होता है, यानी कि अगर मीटर में कहेगा तो एक दशमलव पांच दो पांच मीटर, ठीक है। और यही भी दोस्तों दो प्रकार के क्वेश्चन पूछता है। एक प्रकार का पूछता है कि कोर्ट के किनारे पर नेट के ऊपरी सिरों की ऊंचाई कितनी होती है, तो वहां पे हो जाएगा पांच फीट एक इंच, यानी कि one point five five metre. और बीच में पूछेगा मध्य में तो केवल पांच फीट, यानी कि one point five two five metre, ठीक है। और दोस्तों जो बैडमिंटन में पोल की ऊंचाई होती है वो एक पचपन होता है मीटर। और दोस्तों जो बैडमिंटन के इंडोर स्टेडियम की छत की ऊंचाई होती है वो नौ मीटर होता है। आपको ध्यान में रखना है कि बैडमिंटन में इंडोर आउटडोर दोनों खेल है, तो इंडोर स्टेडियम में इसकी छत की ऊंचाई नौ मीटर होती है और बास्केटबॉल में इंडोर स्टेडियम की छत की ऊंचाई सात मीटर होती है एंड वॉलीबॉल में इंडोर स्टेडियम की छत की ऊंचाई साढ़े बारह मीटर होती है। ये आप ध्यान में रखिएगा। जैसा कि दोस्तों बैडमिंटन एकल और युगल कोर्ट होता है, तो एकल कोर्ट के लिए चौवालीस गुणे सत्रह फीट होता है एंड युगल कोर्ट के लिए चौवालीस गुणे बीस फीट का मैदान होता है। और इसको बैडमिंटन कोर्ट को चिन्हित करने वाली रेखाएं जो होती हैं वह चार सेंटीमीटर मोटा होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, इंडोर व आउटडोर शटलकॉक में क्या भिन्नता होती है? तो इसमें किसकी भिन्नता होती है? तो इंडोर और आउटडोर की, तो इंडोर और आउटडोर में भिन्नता होती है वजन की भिन्नता शटलकॉक में। नेक्स्ट दोस्तों, बैडमिंटन नियमों का उल्लंघन किस शब्द से सूचित किया जाता है? तो यहाँ पे फॉल्ट शब्द का, यहाँ पे आपको वेरी इंपॉर्टेंट है, बैडमिंटन नियमों का उल्लंघन करने पर वहां पे फॉल्ट शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि और खेलों में फाउल किया जाता है, बट यहाँ पे फॉल्ट शब्द का प्रयोग किया जाता है बैडमिंटन में। नेक्स्ट दोस्तों, बैडमिंटन महिलाओं में, बैडमिंटन महिलाओं के एकल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? तो कितने अंक जीतने होते हैं? इक्कीस अंक। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे जो स्कोरिंग होता है वह पुरुषों के लिए 21 21 अंक के पांच सेट होते हैं और महिलाओं के लिए 21 21 अंक के तीन सेट होते हैं, यानी कि बेस्ट ऑफ फाइव के आधार पर विजेता का फैसला किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन पुरुषों के एकल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? इक्कीस।
नेक्स्ट है, बैडमिंटन पुरुषों के युगल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? तो इसके लिए भी आपका होता है 21 अंक। नेक्स्ट है, बैडमिंटन महिलाओं के युगल में विजेता होने के लिए एक खिलाड़ी को कितने अंक जीतने होते हैं? तो इसके लिए भी जितना होता है 21 अंक, चाहे कि वो युगल हो चाहे एकल हो। नेक्स्ट है, यदि खेल के दौरान शटलकॉक नेट को स्पर्श करती है तो क्या होता है? तो उस कंडीशन में क्या होता है, खेल जारी रहता है। ठीक है, जिस नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस समय बैडमिंटन सही तरीके से खेला जाए कौन सी योग्यता सबसे कम महत्व रखती है? तो यहाँ चार ऑप्शन है दोस्तों, सही तरीके से बैडमिंटन खेला जाए तो कौन सी योग्यता सबसे कम महत्व रखती है? ऑप्शन है सहनशीलता यानी कि इंडोरेंस, एंड समझ है, ध्यान है, शक्ति यानी ताकत है। तो दोस्तों आपको सही तरीके से खेला जाए तो समझ ही होना जरूरी है, ध्यान भी होना जरूरी है, सहनशीलता यानी कि जो धैर्य है वो भी रहना जरूरी है। एंड यहाँ शक्ति यानी बैडमिंटन में जो है शक्ति की जरूरत नहीं होती है, तो यह योग्यता ज्यादा महत्व नहीं रखती है बैडमिंटन में। ठीक है, तो उन्नीस का सी सही हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बैडमिंटन स्ट्रोक में शरीर का कौन सा हिस्सा शक्ति प्रदान करता है? तो जैसे कि आप बैडमिंटन खेलते हैं तो आपको पता ही होगा कौन सा हिस्सा ज्यादा, तो यहाँ पे कलाई यानी कि ब्रेस्ट ज्यादा शक्ति प्रदान करता है। नेक्स्ट है, बैडमिंटन खेल के दौरान प्रारंभ की स्थिति में शरीर का भाग किस प्रकार विकसित होना चाहिए? तो किस प्रकार विकसित होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा, शरीर का भार दोनों पंजों के अग्रभाग पर होना चाहिए। ठीक है, हमेशा आपका स्थिति ऐसा होना चाहिए कि आप दौड़ रहे हैं। ठीक है, दोनों पंजों के अग्रभाग पर होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, बैडमिंटन खेल के दौरान प्रारंभ की स्थिति में दोनों पैरों के मध्य कितना अंतर होना चाहिए? तो कभी भी आप खड़े होते हैं तो करीब अपने कंधे की चौड़ाई के बराबर खड़े होते हैं। कितने? कंधे की चौड़ाई के बराबर खड़े होते हैं, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है अच्छे खिलाड़ी। नेक्स्ट है खेल अच्छे खिलाड़ियों द्वारा फोर हैंड के लिए, ठीक है, खेल अच्छे खिलाड़ियों के द्वारा फोर हैंड के लिए कौन सी ग्रिप उपयोग में लाई जाती है? तो कौन सी लाई जाती है? Stern grip. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में और सारे बैडमिंटन के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। मुझे कमेंट में जरूर बताइए जो भी डाउट होंगे। एंड डेली बेसिस से बने रहिए बेहतरीन तैयारी के लिए। फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो को अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।